Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmacology का लेक्चर नंबर 10, जहां पे आज हम लोग पढ़ेंगे एक्सक्रीशन ऑफ ड्रग। हमने ड्रग खाई, ड्रग एब्जॉर्ब कराया, ड्रग को डिस्ट्रीब्यूट करा लिया। अब डिस्ट्रीब्यूट होने के बाद ड्रग का बायो ट्रांसफॉर्म भी करवा लिया पिछले लेक्चर में। अब जब बायो ट्रांसफॉर्म हो चुका है, यानी कि अब ड्रग बॉडी से बाहर निकलने के लिए तैयार है। बात समझ में आ रही है पूरी प्रोसेस कैसे पहले चैप्टर पूरा लिंकअप कर रहा है दवाइयों को लेकर के, इसीलिए ये है हमारी general pharmacology. ठीक है, तो डेफिनेशन और रूट्स ऑफ ड्रग excretion, किस किस रूट से वो बॉडी से बाहर निकलती है। और फटाफट देखते हैं इसको हम लोग। तो क्या कह रहा है ये, तो एक्सक्रीशन डिफाइंड एज, कैसे डिफाइन किया जाता है इसको, अ प्रोसेस वेयर बाय, जहां पर ड्रग्स और मेटाबोलाइट्स, मेटाबोलाइट्स समझ में आते हैं ना, जो टूट करके पार्ट बने हुए, ड्रग मेन ड्रग का टूट करके, आर इरिवर्सिबली ट्रांसफर्ड, इरिवर्सिबली वापस नहीं आएंगे अब, इरिवर्सिबल है, from internal to external environment, हमारी बॉडी के अंदर से बॉडी के बाहर जाएंगे, वापस नहीं आएंगे, थ्रू रीनल, रीनल मतलब किडनी, और नॉन रीनल रूट या बिना किडनी के सहारे। मेजर ऑर्गन जो होता है एक्सक्रीशन ऑर्गन, ठीक है, major excretion organ, excretion organ जो मेजर होता है, ठीक है ना, वो मेजर ऑर्गन पता ही है ना क्या होता है, हमारी किडनी होती है। ठीक है, किडनी और किडनी के अलावा भी बहुत सारी चीजें हैं जहां से ऑर्गन है जहां से ड्रग्स क्या होता है, एक्सक्रीट होता है। तो excretion along with metabolism and tissue redistribution, ठीक है, कह रहा है एक्सक्रीशन अलोंग विद मेटाबॉलिज्म और tissue redistribution is important in determining both the duration of drug action and the rate of drug elimination. क्यों एक्सक्रीशन जरूरी है? एक्सक्रीशन का पता होना चाहिए, ड्रग का मेटाबॉलिज्म का पता होना चाहिए, उसके रीडिस्ट्रीब्यूशन के बारे में पता होना चाहिए। ये सब के सारे पॉइंट जरूरी हैं determining both duration of drug action and the rate of drug elimination. कितनी देर तक ड्रग बॉडी में रहेगा और कब ड्रग बॉडी से बाहर जाएगा, दोनों चीजें पता होनी चाहिए, उसी हिसाब से ड्रग को बनाई जाती है। ठीक है, अब एक टर्म आता है हमारे पास क्लियरेंस। क्लियरेंस मतलब क्लियर हो जाना। The clearance of drug, drug की क्लियरेंस की बात करें तो बात समझ में आ गई होगी, बॉडी से क्लियर हो जाना, बाहर चले जाना। इज ए थ्योरेटिकल वॉल्यूम, लेकिन अगर साइंटिफिक टर्म में बात करें तो ये वो वॉल्यूम ऑफ प्लाज्मा है, प्लाज्मा का वो volume from which the drug is completely removed in a unit time. एक यूनिट टाइम में प्लाज्मा में से जो ड्रग परमानेंटली बाहर चली गई है, दैट इज कॉल्ड क्लियरेंस। तो क्लियरेंस क्या है? रेट ऑफ एलिमिनेशन और upon C, where C is the plasma concentration. तो क्लियर है? तो क्लियरेंस कुछ और नहीं है, कितने प्लाज्मा के वॉल्यूम में से ड्रग परमानेंटली क्या चले गई है, बाहर जा रही है पर यूनिट टाइम, एक सेकंड में, एक मिनट में, जो हमारे ऊपर डिपेंड करेगा।
Then plasma half life, अब हाफ लाइफ तो पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है, बायो अवेलेबिलिटी में थोड़ा सा यहां पर वही आ गया फिर से। The plasma half life T half of a drug is the time taken for its plasma concentration to be reduced to half of its original volume. Plasma में जितना ड्रग पहुंचा उसका आधा कितनी देर में हो जाएगा प्लाज्मा में, that is called plasma half life, ठीक है, वो कहीं ना कहीं वो हाफ लाइफ ही होती है। Now principal organ involve in excretion, principal organ involve in excretion, तो हमारे पास एक दो तीन चार पांच छह ऑर्गन है। किडनी है, बाइल है, लंग्स है, सलाइवा है, मिल्क है और स्वेट पसीना है। तो आप फटाफट देख लें इसको हम लोग। अच्छा, किडनी में कुछ बातें समझने में दिक्कत कर सकती हैं अगर किडनी के पार्ट प्रॉपर नहीं पता है। तो अगर किडनी वाला ये टर्म यहां पे कुछ दिक्कत करता है तो इसको ऐसे यहां क्वेश्चन मार्क डाल लेंगे, मैं तो पढ़ाऊंगा ये भी समझाऊंगा। फिर जब हम ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी में किडनी पढ़ लेंगे, समझ लेंगे, बल्कि मैं यूं कहूंगा जब हम लोगों ने क्या किया था, उसके डाययूरेटिक्स वाले ड्रग्स पढ़े थे, तब मैंने किडनी को बड़ा अच्छे से समझाया भी था, नेफ्रॉन वाले पार्ट को। अगर याद होगा तो यहां पे दिक्कत नहीं आएगी। फर्स्ट ईयर की बात बता रहा हूं मैं। फर्स्ट ईयर में जब हमने डाययूरेटिक्स पढ़े थे फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में, तब मैंने नेफ्रॉन को बहुत अच्छे, अच्छे से समझाया था। खैर याद नहीं है, भूल गए हो तो कोशिश करना समझने की, क्योंकि यहां पे कुछ पार्ट्स आने वाले हैं। तो क्या कह रहा है किडनी में, drugs are eliminated from the body primarily by the kidney. सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तौर पे ड्रग कहां से बाहर निकलता है, किडनी से बाहर जाते हैं। The principal renal mechanism that are involved in the excretion of drug, कौन से तीन मैकेनिज्म है? Glow, glomerular filtration, active tubular secretion और एक्टिव ट्यूबुलर री, एक्टिव ना आकर के यहां पे आ जाएगा पैसिव। यहां एनर्जी खर्च नहीं होती इसलिए पैसिव लिखा गया। ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन, जब रीअब्जॉर्प्शन होता है वो पैसिव होता है, ठीक है। अब ये डायग्राम मैंने यहां दिया हुआ है, ठीक है ना। यहां से ये आर्टरी है, ब्लड आया, ये ग्लोमेरुलर है, ठीक है, यहां से ब्लड गया, ये वाला पार्ट क्या है, पीसीटी, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, नीचे आया डिसेंडिंग लिम्ब, असेंडिंग लिम्ब, ये डीसीटी, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, ठीक है, डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल। तो इस तरीके से अगर ये स्ट्रक्चर तुम लोगों को याद है तो, तो अच्छी बात है, अदरवाइज थोड़ा सा इसको एक बार रिवाइज कर लेना। तो इसका स्ट्रक्चर तो हो सकता है तुमको याद हो, लेकिन जो ये ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन क्या होता है, सिक्रीशन क्या होता है, ठीक है ना, जब किडनी सिक्रीट करती है, ठीक है, और जब वापस से जो इसके अंदर सल्यूट आता है वो रीअब्जॉर्ब होता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें अगर याद है तो, तो अच्छी बात है, अदरवाइज हम थोड़ा सा यहां समझने की कोशिश करेंगे और इसमें कुछ खास नहीं है। हमको पता है ना, ड्रग्स हमारा जो ये जितना ब्लड होता है हमारा यहाँ पे फिल्टर हो जाता है, सारी चीजें फिल्टर होके यहाँ आ जाती है, फिर यहाँ से यहाँ जाती हैं। कलर चेंज कर दूं मैं, ग्लोमेरुलर में सारी चीजें फिल्टर हो जाती हैं, फिल्टर होके यहाँ से यहाँ आती हैं, फिर यहाँ से यहाँ ऐसी होते हुई ये इस तरीके से यहाँ से यहाँ जाती होती हैं, फिर इस तरह से यहाँ आती हैं। तो होता क्या है, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, यहाँ पे होता है सिक्रीशन, जो इसके आसपास के ये ब्लड कैपिलरीज है ना, ये इनसे ड्रग निकल निकल के इनमें आ जाता है। और जो पीसीटी है, ये वाला पार्ट डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल, यहाँ से वापस से ड्रग क्या होती है, रीअब्जॉर्ब हो जाती है ब्लड कैपिलरी में। और ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, यहाँ से जो ड्रग हमारा फिल्टर हो गया। तो बस यही सारी चीजें हैं इसके अंदर, तीन पार्ट है इसके, फटाफट देखते हैं। ओके, तो क्या बोल रहा है ये, the ultra structure of glomerular. Ultra structure का मतलब क्या होता है, एकदम बारीक स्ट्रक्चर होता है, महीन स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। Capillary wall is such that, ऐसा होता है, it permits a high degree of fluid filtration, बहुत ज्यादा मात्रा में यहां से फ्लूइड क्या होता है, फिल्टर होता है, while restricting the passage of compound having, और कुछ कंपाउंड्स का जो कि लार्ज होते हैं जिनका मॉलिक्यूलर वेट, उनको रोक देगा, बाहर निकलने नहीं देगा। तो फ्लूइड को तो निकलने देता है, और ऐसे कंपाउंड जिनका वजन या वेट बहुत ज्यादा है उनको यहां से फिल्टर वो नहीं हो पाते हैं। This selective filtration is important in that, ये सिलेक्टिव फिल्ट्रेशन इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमारी बॉडी में जो प्रोटीन्स होती हैं उनका मॉलिक्यूलर वेट क्या होता है, काफी बहुत ज्यादा होता है, ड्रग का मॉलिक्यूलर वेट उतना नहीं होता है। तो this selective filtration is important in that it prevents the filtration of plasma protein, जिनका मॉलिक्यूलर वेट काफी ज्यादा है। तो ये सिलेक्टिव फिल्ट्रेशन कर रहा है, कुछ को जाने देगा कुछ को नहीं जाने देगा। इससे क्या होता है, हमारी बॉडी का जो प्लाज्मा प्रोटीन है, एल्ब्यूमिन वगैरह, वो फिल्टर होकर यूरिन से बाहर नहीं जाता, वो हमारी बॉडी में ही बना रहता है, ठीक है। That are important for maintaining an osmotic gradient. अब ये जो प्लाज्मा प्रोटीन है, एल्ब्यूमिन वगैरह या जो भी और प्रोटीन होते हैं, वो हमारी बॉडी में क्या बना, मेंटेन करते हैं ऑस्मोटिक ग्रेडियंट, है ना। हमारी बॉडी में जैसे अगर ये ऑस्मोटिक ग्रेडियंट बिगड़ जाए तो बॉडी सूज जाती है हमारी, ठीक है। तो वो मेंटेन करके रखता है यहां पर। Several factors including molecular size, charge, shape influence the glomerular filtration of large molecule. तो जो लार्ज मॉलिक्यूल है उनके ऊपर, अ, कौन-कौन से लार्ज मॉलिक्यूल फिल्टर होंगे या कौन-कौन से मॉलिक्यूल फिल्टर होते हैं, तो वो इन तीन चार चीजों पर डिपेंड करेगा, साइज पर, चार्ज पर, शेप पर, ठीक है। As the ultrafiltrate is formed, any drug that is free in plasma water, ठीक है ना, that is not bound to plasma. As the ultrafiltrate is formed, ठीक है, अल्ट्राफिल्ट्रेट मतलब जो छन के आ गया है, any drug that is free in the plasma, plasma water, जो प्लाज्मा वाटर में फ्री है, मतलब, आ, ऐसा ड्रग जो प्रोटीन से बंधा हुआ नहीं है, हमने पढ़ चुके हैं ना binding of drug with the protein, तो ऐसे ड्रग जो फ्री है that is not bound to plasma protein और आरबीसी, हमने देखा था आरबीसी की दीवार पे भी कुछ, अ, ड्रग्स जाके चिपक जाती थी, जिसे हम लोग बाउंड ड्रग कहा करते थे, विल बी फिल्टर्ड, जो फ्री वाले हैं वो फिल्टर हो जाएंगे as a result of the driving force provided by the cardiac pumping. जो पंप ने ना ताकत लगा रखी है जिससे बड़ी तेजी से पानी का धार बह रही है, है ना, तुमको पता है एक मोटी सी, अगर हम इसको मैं डिस्कस कर चुका हूं, समझो जरा बात को।
यहां से पाइप आ रहा है इतना मोटा, फिर ये पाइप आगे जाके क्या हो गया, पतला हो गया, और प्रेशर से पानी आ रहा है, यहाँ पे ब्लड आ रहा है, आगे जाके पतला हो गया, तो यहाँ पे प्रेशर क्या होगा, बढ़ जाएगा। प्रेशर क्या कर जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। प्रेशर इंक्रीज कर जाएगा तो यहाँ से जो चीजें हैं वो छन्ना उनको क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा, इजीली चीजें बाहर निकल आएंगी। That is, और ये कहां कौन प्रोवाइड करवा रहा है, कार्डियक पंपिंग, यानी कि हमारा जो ब्लड पंप कर रहा है उसकी वजह से ये फोर्स लग रही है। नाउ ऑल अनबाउंड ड्रग, जो अनबाउंड है, विल बी फिल्टर्ड, वो छन जाएगा as long as their molecular size, charge and shape are not excessively large. अगर जो फ्री बाउंड ड्रग है उनके ऊपर साइज उनका छोटा है, चार्ज नहीं है और उनका शेप ऐसा है कि वो छनने लायक है, तो वो सारे के सारे जो अनबाउंड ड्रग है वो फिल्टर हो जाते हैं। Compound with 20 angstrom to 42 angstrom may undergo glomerular filtration. लगभग इस साइज का जो कंपाउंड होता है वो क्या होता है, छन जाता है। बात समझ में आ गई। आगे आते हैं active tubular secretion. Active tubular secretion ये क्या होता है, एक्टिव मतलब यहां पे एनर्जी खर्च होगी और ट्यूब्यूल क्या करेगा, सिक्रीट करेगा। ठीक है, ट्यूब्यूलर क्या होता है मैं बता दूं, ये जो किडनी के पार्ट है ना, ये जो मैं लेके जा रहा हूं, ये, ये ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर जो है किडनी का, इसी को ट्यूब, ट्यूबुलर कहा जाता है। ठीक है, ये सब क्या है, ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर है, तो इनको ट्यूबुलर बोल दिया जाता है, ट्यूब्यूल बोला हुआ है या ट्यूबुलर बोल दो। ठीक है, इसी ट्यूब्यूल से क्या होगा, रीअब्जॉर्ब हो जाएगा, इसी ट्यूब्यूल में क्या हो जाएगा, सिक्रीट हो जाएगा। तो active tubular secretion, tubular secretion is the site, is the transfer of material. Tubular secretion is the, tubular secretion होता क्या, transfer of material from peritubular capillaries to the renal tubular lumen. ठीक है ना, यानी कि देखो पेरीट्यूबुलर क्या होते हैं, ये जो इसके आसपास है ना, ये, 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 ये जो इसके आसपास की जो नसें हैं, जो ब्लड वेसल्स हैं, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, पेरी ट्यूबुलर कैपिलरीज कहते हैं। देखो इसके आसपास लिपटी हुई, यहां से ड्रग मैंने बताया था ना, इससे यहां से ड्रग ये यहां जाएगा। ठीक है, the tubular secretion which carried out at the level of the proximal tubule is an active process. जो प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल, प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल यहां से स्टार्ट हो गया अपना, ये प्रॉक्सिमल ट्यूब्यूल ये दे रखा है। यहां पर जो सिक्रीशन हो रहा है, यानी कि यहां से, अ, इस ब्लड में से जो दवाइयां सिक्रीट होकर के इसमें जा रही हैं, ये एक एक्टिव प्रोसेस होती है, यानी कि एनर्जी खर्च होती है। ठीक है, आगे आते हैं, it is carrier mediated process. यहां पे कैरियर का इस्तेमाल होता है ना, हम लोग पढ़ चुके हैं दो तीन टाइप के क्या होते हैं प्रोसेस होती है ट्रांसपोर्ट वाली, एक्टिव, पैसिव, और एक पैसिव में ही हम लोग पढ़े थे कैरियर मेडिएटेड प्रोसेस होती है। कैसी होती है, carrier mediated process which requires energy for transportation of compound against concentration gradient. यानी कि यहां पर क्या है, सॉरी, जो कैरियर मेडिएटेड है वो एक्टिव के अंदर आ जाएगा, यहां पर वो वाला कैरियर है जहां पे एनर्जी खर्च हो रही है। ठीक है, तो अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट मतलब लो कंसंट्रेशन से हाई जाएगा। अगेंस्ट का मतलब क्या हो गया, लो से कहां जाएगा, हाई की तरफ, इसीलिए एनर्जी खर्च हो रही है। Two secretion mechanism are identified. दो सिक्रीशन मैकेनिज्म की बात करें, system of for secretion of organic acids यानी कि एनाइन, ठीक है ना। एसिड्स में क्या होता है, जैसे मान लो सी ओ ओ एच प्लस और माइनस, तो ये एसिड आ गया, एनाइंस हो गया, penicillin, salicylate. System for organic bases, यहां पर देखिए कैटाइन, मॉर्फिन है, मेकामाइलामीन आ गया यहाँ पर, ठीक है। तो दो के लिए यहाँ पर सिक्रीशन देखा गया है, पाया गया है, एक एसिड्स के लिए और एक बेस के लिए, या एक एनाइन के लिए और एक कैटाइन के लिए। क्लियर है। तो इस तरह से एक्टिव ट्यूबुलर सिक्रीशन में ये दो तरह के ड्रग क्या होते हैं, सिक्रीट हो जाते हैं, आ जाते हैं वहां किडनी में, वहां छन गए। छनने के बाद यहाँ पे होता क्या है प्रोसेस, अगर तुम लोगों को थोड़ी सी याद हो, यहाँ पे जब चीजें छन जाती है तो वापस से क्या होती है, जब चीजें रीअब्जॉर्ब हो जाती है या कुछ चीजें फिल्टर नहीं हो पाई तो वो यहां से यहां सिक्रीट कर दी जाती हैं। सिक्रीट करने का मतलब है डाल दी जाती है इसके अंदर, ठीक है। आगे आते हैं पैसिव ट्यूबुलर रीअब्जॉर्प्शन। अब यहां पर क्या एनर्जी खर्च नहीं होगी। Tubular reabsorption is the process that moves solutes and water out of the filtrate and back into your blood stream. वापस से तुम्हारे खून में डाल देना सॉल्यूट को और पानी को, जो उसके अंदर छन के आ गया था उसको वापस से ब्लड में डाल दिया जाएगा। That is your reabsorption. Drug which are present in the glomerular filtrate, जो छने हुए में मौजूद था ड्रग, कैन बी रीअब्जॉर्ब, रीअब्जॉर्ब्ड हो सकता है इन द ट्यूब्यूल। ट्यूब्यूल के अंदर वापस से क्या हो सकता है, रीअब्जॉर्ब हो सकता है। Only unionised molecule are available for reabsorption. जो अनआयनाइज होगा, मार्क करेंगे इसे, वही केवल क्या होगा, रीअब्जॉर्ब होता है, ठीक है। अब इस पॉइंट का क्या मतलब है, हम पढ़ चुके हैं ड्रग आइदर वीक एसिड और वीक बेस होते हैं। Many drugs are either weak base or acid and therefore the pH of the filtrate can greatly influence the extent of tubular reabsorption. अब जो पीएच है वो रीअब्जॉर्प्शन को बहुत ज्यादा अफेक्ट करेगा, ठीक है। When urine is acidic, urine अगर एसिडिक है तो एसिडिक ड्रग अनआयनाइज्ड होगा, यानी कि वो आयनाइजेशन नहीं करेगा, उसका रीअब्जॉर्प्शन बढ़ जाएगा, ठीक है। Weak acid drug tend to be reabsorbed. Alternatively इसका उल्टा, when urine is more alkaline, urine कैसी है, ज्यादा अल्कलिन है, weak bases are more extensively absorbed. जब यूरिन बेसिक होगा तो बेसिक ड्रग रीअब्जॉर्ब होते हैं, जब यूरिन एसिडिक होगा तो एसिडिक ड्रग रीअब्जॉर्ब होते हैं। अब हम लोग ये पढ़ चुके हैं किस पीएच में कौन सा ड्रग ब्रेक करता है। एसिडिक पीएच में बेसिक ड्रग आयनाइज कर जाएगा और बेसिक, uh, मीडियम में एसिडिक ड्रग आयनाइज करता है। Making the urine more acidic can cause less reabsorption of weak bases और इनहेंस excretion.
ठीक है, तो अगर हमको बेसिक चीजों को निकालना है, यहाँ पे कोई मतलब नहीं, वो ऊपर लाइन लिख दी गई है making the urine more acidic. अच्छा हाँ, मेकिंग, यहाँ पे एक वर्ड लिखा है मेकिंग। अगर हमको ड्रग, कोई खास तरह का ड्रग बॉडी से निकालना है तो यहाँ पे एक एग्जांपल समझ सकते हैं, हम कुछ ऐसा डाल देंगे बॉडी के अंदर कि यूरिन जो है हमारा बहुत ज्यादा एसिडिक हो जाएगा। जब बहुत ज्यादा एसिडिक हो जाएगा तो less reabsorption of weak bases, जो वीक बेसिस है उनका रीअब्जॉर्प्शन बहुत कम होगा क्योंकि वो पूरे पूरे आयनाइज हो जाएंगे और इनहेंस हो जाएगा उनका क्या, एक्सक्रीशन। अब इसका इस्तेमाल कहां हो रहा है देखो, in the case of drug overdose, किसके ओवरडोज में, ड्रग का ओवरडोज हो गया, ड्रग ज्यादा खा लिया है, it is possible to increase the excretion of some drug by suitable adjustment of urine pH. ये संभव है कि हम यूरिन के पीएच को, है ना, डॉक्टर कई बार इंजेक्शन लगा देता है, ड्रग कोई पॉइजन हो गया बॉडी में, डॉक्टर क्या करेगा, इंजेक्शन लगाएगा। इंजेक्शन लगाने से पूरी बॉडी का जो पीएच है, यानी खासकर जो यूरिन का पीएच है, वो चेंज कर जाता है बड़ी तेजी से, तो पेशाब में वो ड्रग बार बार जल्दी जल्दी क्या होती है, निकलती रहती है। For example in the case of pentobarbital, a weak acid, जो कि एक वीक एसिड है, overdose it may be possible to increase the, इसका अगर ओवरडोज हो जाए, it may be possible, ये संभावना है, to increase the drug excretion by making the urine more alkaline. Urine को हम लोग क्या करते हैं, ये एसिडिक ड्रग है, वीक एसिड है, हम क्या करेंगे, यूरिन को अल्कलिन बना देंगे, बेसिक बना देंगे विद सोडियम बाइकार्बोनेट इंजेक्शन। इसका इंजेक्शन लगते ही यूरिन कैसा हो जाएगा, बेसिक हो जाएगा, और ये वाला ड्रग बड़ी तेजी से यूरिन से क्या होगा, पास आउट होकर बाहर आएगा। बात समझ में आ रही है? तो देख रहे हो drug excretion, ये सब चीजें कहीं ना कहीं मायने रखती हैं और काम में आती हैं डॉक्टर्स के। नाउ बिलियरी excretion, बिलियरी मतलब हमारा बाइल, बाइल पता है ना, जो लिवर बनाता है, बाइल जूस जिसे हम लोग कहते हैं, तो समझते हैं। Biliary excretion involve active secretion of drug molecule और their metabolite from hepatocyte into the bile. देखो मैं बता दूं, डायग्राम बिगड़ गया, ये ऐसे लिवर है, ठीक है, और यहां पर ये क्या है, गॉल ब्लैडर है। इसके अंदर क्या स्टोर होता है, बाइल। लिवर क्या करता है, इसके अंदर छोटे छोटे सेल्स होते हैं जिसे हेपेटोसाइट सेल्स कहते हैं, ठीक है, हेपेटोसाइट सेल कहते हैं। ये अपने अंदर से क्या सिक्रीट करते हैं, ये अपने अंदर से बाइल को सिक्रीट करते हैं। बाइल यहां से सिक्रीट होता रहता है, होता रहता है, होता रहता है और आ करके इस गॉल ब्लैडर में स्टोर हो जाएगा। तो जब ये बाइल को सिक्रीट करते हैं तो लीवर तो पता ही है ना, सबसे ज्यादा बायो ट्रांसफॉर्मेशन या मेटाबॉलिज्म जो होता है ड्रग का, वो कहां होता है, लीवर में। सबसे ज्यादा कहां होता है, लीवर में होता है। तो इस बाइल जूस के साथ वो वाले ड्रग्स मिल करके कहां स्टोर हो जाते हैं, गॉल ब्लैडर में। फिर जब डाइजेशन होने की बारी आती है, खाना पचने की बारी आती है, ये सारा का सारा कहां निकल के आ जाता है, हमारे गट में आ जाता है, यानी कि इंटेस्टाइन में आ जाएगा। और वहां से ये जो बाइल होता है क्या होता है, कुछ तो रीअब्जॉर्ब भी होता है, वो एक बात ही कहानी है, लेकिन वहां से अभी हम बात करें तो ये वाला जो बाइल है क्या होता है, फीसेस के थ्रू, पॉटी के थ्रू क्या होता है, बाहर आ जाता है, और हमारा जो ड्रग होता है वो भी क्या हो जाता है, एक्सक्रीट हो जाता है। तो ये सिंपल सा मैकेनिज्म है।
बिलियरी excretion, biliary, ठीक है। अब क्या कह रहा है, transporters are present in the canalicular membrane. यहां पे जो मेम्ब्रेन होती है ना इसकी, यहां पर ट्रांसपोर्टर्स मौजूद हैं जो ट्रांसपोर्ट करने में हेल्प करेंगे। कहां पर? ऑफ द हेपेटोसाइट, जो सेल्स हैं लिवर के, उसमें ट्रांसपोर्टर्स मौजूद हैं उसके कैनालिकुलर मेम्ब्रेन में। And these actively secrete drugs and metabolites into bile. ये एक्टिवली एनर्जी खर्च करके ड्रग्स को बाइल में डालते रहते हैं क्योंकि उनको बॉडी से बाहर निकालना है। हमारी बॉडी को पता है कि हमारी बॉडी की नहीं है, उसे बाहर निकालना है, जीनोबायोटिक है। एग्जाम्पल क्या है, the organic anion transporting polypeptide, ठीक है। अगर हम उसकी बात करें ट्रांसपोर्टर्स की, तो एक ये आ गया the P glycoprotein transport system and the multi drug resistance associated protein MRP. ये तीन टाइप के ट्रांसपोर्टर्स के नाम दे रखे हैं, याद करना चाहो याद करना, अदरवाइज कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना। बात समझ में आई, क्लियर है, ओके, ठीक है। तो ड्रग इन बाइल, अब आगे देखते हैं। Drug in bile enter the gastrointestinal tract, GIT में एंटर कर जाएगा, यानी कि हमारे कहां एंटर कर जाएगा, इंटेस्टाइन में। After storage in gall bladder, ठीक है, गॉल ब्लैडर में स्टोरेज होने के बाद ये कहां एंटर कर जाएगा, जैसे मैंने बताया जीआईटी में। May then be excreted from the body by the stool. Stool मतलब पॉटी, स्टूल मतलब पॉटी होता है, पॉटी से बाहर आ जाएगा। और drug excreted in bile may be reabsorbed, जो बाइल में एक्सक्रीट हुआ है वो रीअब्सॉर्ब भी हो सकता है फ्रॉम द गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट, और a drug conjugate may be hydrolysed. या तो कई बार ऐसा हो सकता है कि जीआईटी से वो रीअब्सॉर्ब हो सकता है, या फिर जो ड्रग कॉन्जुगेट बना था फेज टू बायो ट्रांसफॉर्मेशन याद होगा अगर, वहां क्या बन गया था, ड्रग कॉन्जुगेट बन गया था। ये ड्रग कॉन्जुगेट हाइड्रोलाइज करेगा, जो कॉन्जुगेशन हुआ था ना वो टूट जाएगा, मेन ड्रग फिर फ्री हो जाएगा by the gut bacteria liberating the original drug. Original drug फिर से वापस आ गया, which can be return to the general circulation, वो वापस से क्या आ जाएगा, हमारे ब्लड स्ट्रीम में आ जाएगा। सच रिसाइकलिंग, ऐसी रिसाइकलिंग मे कंटिन्यू, ठीक है, ऐसी जो रिसाइकलिंग, रिसाइकलिंग हो रही है ना, ड्रग आया टूटा फिर वापस आ गया, फिर वापस आ गया, बाहर नहीं गया, ये जो रिसाइकलिंग हो रही है इसको हम लोग कहते हैं एंट्रोहेपेटिक साइकिल और सर्कुलेशन। एंट्रो मतलब गट और हेपेटिक लिवर, और उसमें क्या हो रहा है, साइकिलिंग चल रही है। Such recycling may continue until the drug either, ये साइकिल लगातार चल सकती है, यानी कि ड्रग लगातार बॉडी में बना रहेगा, कब तक, until the drug either undergoes the metabolic changes in the liver, is excreted by the kidney और बोथ। या तो उसके अंदर कोई कुछ और चेंजेस आ जाए जिससे कि वापस रीअब्जॉर्ब ना हो, या वो किसी तरीके से क्या हो जाए, किडनी से बाहर हो जाए या दोनों में से कोई एक काम हो जाए। यानी कि जो प्रोसेस चल रही थी बाइल वाली, बाइल वाले को अब क्या हो गया, बाइल से तो वो एक्सक्रीट हो नहीं रहा वाला ड्रग, है ना, वो बार बार रीअब्जॉर्ब हो जाता है। तो अब वो ड्रग को या तो लिवर के द्वारा तोड़ के बाहर किया जाएगा या किडनी के द्वारा बाहर निकाला जाएगा, तभी वो बाहर जाएगा, अदरवाइज बाहर नहीं जाएगा। Such enterohepatic recycling if extensive, अगर ये साइकिल बहुत ज्यादा बड़ी हो जाती है, बड़ी मतलब बार बार रिपीट हो रही है, मे प्रोलॉन्ग, ऑब्वियसली बात है ऐसा ड्रग लंबे समय तक कहां रहेगा, बॉडी में रहेगा। मे प्रोलॉन्ग मतलब लंबा हो जाता है, significantly the presence of drug. अब ये बॉडी के अंदर ड्रग की प्रेजेंस को प्रोलॉन्ग कर देगी बहुत ज्यादा, या कोई टॉक्सिक है जो बॉडी में नहीं होना चाहिए वो बॉडी में लंबे समय तक रह जाएगा, and its effect within the body prior to elimination by other pathway, ठीक है ना। अब ये ड्रग क्या है, बॉडी में बढ़ती चली जाएगी जब तक कि किसी और तरीके से, क्योंकि ये तो बिलियरी excretion है, इससे तो निकल नहीं रहा, जब तक कि किसी और तरीके से बॉडी से बाहर नहीं चला जाता है। ओरली एडमिनिस्टर्ड, ओरली मतलब जो हम मुंह से खाते हैं, एक्टिवेटेड चारकोल, जो कई बार पॉइजन होता है तो चारकोल खिलाया जाता है, ठीक है ना। And an anion exchange resin या एनायन एक्सचेंज रेजिन होते हैं, ये भी एक तरह केमिकल है, have been used clinically to interrupt enterohepatic cycling. और पॉइजनिंग हो जाती है और लगता है कि ये ड्रग बॉडी से बाहर नहीं आ रहा है तो चारकोल खिलाया जाता है या एनायन एक्सचेंज रेजिन खिलाया जाता है, जो बीच में ही ड्रग को क्या कर लेगा, ट्रैप कर लेगा, चिपका लेता है अपने ऊपर। And trap drugs in the gastrointestinal tract, और वो क्या करेगा, उसमें ही क्या कर लेगा, ट्रैप कर लेगा और फिर वो उसको बॉडी से पॉटी के थ्रू बाहर ले आएगा या यूरिन के थ्रू पास करवा देगा, ठीक है। नाउ कोलेस्टेटिक डिजीज यानी कि स्टेट, जो कोलेस्टेटिक यानी कि हमारा जो बाइल वगैरह गड़बड़ हो रहा है, in which the normal bile flow is reduced. अब यहां पे नॉर्मल बाइल का फ्लो क्या हो गया, कम हो गया है। Will influence drug elimination by this route resulting in increase risk of drug toxicity. अब जो ड्रग इस बाइल के थ्रू बाहर निकलते थे इस डिजीज में, कोलेस्टेटिक डिजीज में क्या हो जाएंगे, वो निकलना बंद हो जाएंगे या कम हो जाएंगे, जिससे कि ड्रग की टॉक्सिसिटी हो सकती है, जो ड्रग खास करके इसी रूट से निकलते हैं। बात समझ में आ रही है। नाउ पल्मोनरी excretion, पल्मोनरी मतलब ठीक है जब हम सांस छोड़ते हैं, पल्मोनरी लंग्स, पल्मोनरी मतलब क्या हो गया, लंग, ठीक है ना, लंग्स। गैसेस, जाहिर सी बात है यहाँ पे जितना भी गैसेस वाले जो होंगे वो सब बाहर आएंगी। Gases and other volatile substance, volatile मतलब जो उड़ जाते हैं, सच एज जनरल एनेस्थीसिया जो सुंघा दिया जाता है, that enters the body primarily through the respiratory tract. अब एनेस्थीसिया जो होता है कई बार इंजेक्शन भी दिया जाता है, हम बात कर रहे हैं यहाँ पर गैस वाली सुंघाने वाले की, जिसको कि सुंघा के दिया जाता है, can be expected to be excreted by the this route, और वो जिस रूट से गया है, सूंघ के गया तो सांस लेंगे तो उसी से ही बाहर भी आ जाएगा वो। क्लियर है। No specialised transport system are involve, कोई ट्रांसपोर्ट सिस्टम नहीं होता है, केवल क्या डिफ्यूजन होगा higher to lower concentration.
In the loss of substance in expired air. Simple diffusion across cell membrane is predominant. Simple cell diffusion, ओ क्या होगा, डिफ्यूजन प्रोसेस होती है higher to lower. The rate of loss of gases is not constant. Gases का जो लॉस है वो कांस्टेंट नहीं होता है, depends on the rate of respiration and pulmonary blood flow. Lungs के पास कितना ब्लड फ्लो आ रहा है, हम कितनी तेज सांस ले रहे हैं, इसके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। ये एक तार नहीं होता कि लगातार इतनी गैस बाहर आएगी, ठीक। The degree of solubility of gas in blood also will affect the rate of gas loss. Obviously बात है, अगर सॉल्युबिलिटी बहुत ज्यादा है तो ब्लड में घुला रहेगा, अगर सॉल्युबिलिटी कम है तो ब्लड अपने अंदर से जल्दी से बाहर निकाल देगा। Gases such as nitrous oxide which are not very soluble in blood will excreted rapidly, तो ये बहुत तेजी से निकल जाएगा। Ethanol which has और relatively high blood gases solubility, ethanol की सॉल्युबिलिटी क्या है, ब्लड में ज्यादा है, is excreted very slowly by the lungs, ये बहुत धीरे धीरे लंग्स से बाहर आता है। तो पल्मोनरी में कुछ एग्जांपल हो गया और हमको पता है सिंपल डिफ्यूजन हो रहा है। तो पल्मोनरी एक्सक्रीशन में अगर कोई बोलेगा मैकेनिज्म क्या है, तो मैकेनिज्म में लिख दोगे सिंपल डिफ्यूजन। क्लियर है? ये सब क्वेश्चन आएगा वन मार्क्स में तो दूँगा मैं प्रैक्टिस में। Now a salivary excretion, salivary मतलब हमारा सलाइवा होता है। कई बार तुमने देखा है हम लोग आंख में दवा डालते हैं या हमारे बॉडी में इंजेक्शन लगा है, कई बार ऐसा हुआ होगा जो लोग बीमार हुए होंगे, इंजेक्शन यहाँ लगता है मुंह कड़वा हो जाता है। तो ये क्या होता है, वो इंजेक्शन जब वो जाता है यहाँ से तो सलाइवा से क्या होता है, उसका एक्सक्रीशन हो रहा है और फिर वो क्या हो रहा है, कड़वा कड़वा लग रहा है हमको, ठीक है। The pH of saliva varies from 5.8 to 8.4, vary करता रहता है। बीच का हम मान के चलते हैं इसका 6.4 या 6.2 के अप्रॉक्स या 6.8 है आई थिंक, जो कि हम स्टैंडर्ड मान लेते हैं, वरना वेरी कर जाता है। Unionized lipid soluble drugs are excreted passively, यहाँ पे भी एनर्जी खर्च नहीं होती है, जो अनआयनाइज्ड लिपिड सॉल्युबल ड्रग है वो पैसिवली रिलीज हो जाते हैं। The bitter taste in the mouth of a patient is indication of drug excreted. तो सलाइवा से ड्रग एक्सक्रीट हुआ, कई बार ना डॉक्टर जब एडमिट होते हैं कहते हैं सर मुंह कड़वा कड़वा लग रहा है, दवाई गई मुंह में कड़वापन आ रहा है, तो डॉक्टर कहता है दवाई की वजह से है, यानी कि वो ड्रग क्या हो रही है, सलाइवा से एक्सक्रीट हो रही है, अब उसे निकल जाएंगे, वो पेट से होती हुई पॉटी से बाहर हो जाएगी। Compound excreted in saliva are caffeine, phenytoin और थियोफाइलिन, ये तीन टाइप के ड्रग दे रखे हैं जो इससे एक्सक्रीट होते हैं। Now the fifth point, mammary excretion, ठीक है ना, देखो वेरी इंपॉर्टेंट है ये, जिन बच्चों को नहीं पता है या बात पता होनी चाहिए अपने घर में सबको। Milk consist of lactic secretion है ना, मिल्क में लैक्टिक एसिड होता है वो निकलता है, which is rich in fat and protein, बच्चे की सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, वो तो बात एक अलग होगी, लेकिन excretion of drug in milk is important as it gain entry in the breast feeding infants. कई बार हम लोग क्या करते हैं, बच्चे को ठीक करने के लिए माँ को दवाइयां देते हैं, ठीक है ना, माँ की भी साथ साथ दवाइयां चलती हैं। क्यों? वो दवाई जो है क्या होती है, ब्रेस्ट फीडिंग, जब बच्चा दूध पीता है उस दूध में से ड्रग होता हुआ बच्चे की बॉडी में पहुंचता है, ठीक है। बट ये तो हो गया अच्छे के लिए। pH of milk vary from 6.4 to 7.6, free unionized and lipid soluble drugs diffuse passively. अब उसके अंदर से जो free unionised and lipid soluble drug है वो इजीली क्या करते हैं, डिफ्यूज हो जाते हैं। Highly plasma bound drug like diazepam is less secreted. अब डायजेपाम तो खतरनाक होता है, वो कम निकलता है उसमें से। Amount of drug excreted in milk is less than 1% and fraction consumed by infant is too less to produce the toxic effect. अब जो बच्चा दूध के साथ दवाई ले लेता है वो उतना ज्यादा नहीं होता कि टॉक्सिक इफेक्ट प्रोड्यूस करे, लेकिन कुछ केस में हो जाता है। सम पोटेंट ड्रग, पोटेंट मतलब ताकतवर drug like barbiturate and morphine may induce toxicity. ये अगर, अगर मदर खाती है तो मिल्क से होता हुआ बच्चे की बॉडी में चला जाता है और बच्चे को नुकसान कर देता है। तो excretion अच्छा भी है और खराब भी है, ठीक है। excretion यहाँ फिलहाल तो हम क्या पढ़ रहे हैं, excretion पढ़ रहे हैं, तो हमें सिंपल पता होना चाहिए, यस मिल्क के थ्रू जो ड्रग होती है बॉडी से बाहर आती है, ठीक है। आगे आते हैं स्किन excretion. हमारी स्किन से क्या निकलता है, पसीना निकलता है। Drug excreted through skin via sweat, पसीने से निकलता है। Follow pH partition hypothesis, pH के हिसाब से पीएच पार्टीशन हाइपोथेसिस को फॉलो करता है ये, <clears throat> ठीक है। Excretion of drug through skin may lead to urticaria और डर्मेटाइटिस। स्किन से जब निकलता है ना बहुत ज्यादा स्वेट तो अर्टिकेरिया और डर्मेटाइटिस हो सकती है। Compounds like benzoic acid, salicylic acid, alcohol and heavy metals. ये जो कंपाउंड है benzoic acid, salicylic acid, alcohol और heavy metals like lead, mercury and arsenic are excreted in sweat. ये सारी तमाम चीजें हैं जो हमारी अगर बॉडी में अंदर हो तो पसीने से बाहर निकलती रहती है, इसीलिए वर्कआउट करना, पसीना निकालना बहुत जरूरी होता है। अब पूरी की समरी अगर बना दें हम लोग तो देखो क्या है। रूट की बात करूं मैं अगर, पहला यूरिन, बाइल, लंग्स, सलाइवा, ठीक है, मिल्क और पसीना। मैकेनिज्म क्या है, glomerular filtration, active tubular secretion, passive tubular reabsorption, active secretion, passive diffusion, passive diffusion, active transport, passive diffusion, passive diffusion, ये मैकेनिज्म आ गया। और ड्रग कौन कौन सी है, free unionised lipophilic drug, free unionised lipophilic, ठीक है, ज्यादातर कैसे हैं, अनआयनाइज्ड और लाइपोफिलिक है। तो ये पूरी समरी है कौन कौन सी ड्रग्स एक्सक्रीट होती हैं, क्या मैकेनिज्म और क्या इसका रूट है, ठीक है। तो ये था हमारा आज का लेक्चर जहां पे हमने जाना कि excretion कैसे होता है। तो लेक्चर जान लिया है, अब हम लोग आज जान लेते हैं किसके बारे में, <laughs> अपने माइंड Nurture ऐप के बारे में। तो आओ जानते हैं अपने माइंड Nurture ऐप के बारे में। तो यस, हमारे चैनल का जो नाम है माइंड Nurture, उसी के नाम से अब ऐप आ चुका है जो कि गूगल के प्ले स्टोर पे मौजूद है, ठीक है। लेक्चर के लिंक में भी उसका डिस्क्रिप्शन दे रखा है, और चाहो तो डायरेक्ट कहां, प्ले स्टोर पे जाकर के उसको डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है।
अब देखो यूट्यूब पर लेक्चर्स एंड नोट्स यूट्यूब पर भी अवेलेबल है फ्री ऑफ कॉस्ट है ना। जब मैं पहले से ही पढ़ा रहा था ये, तो मैंने बच्चों से प्रॉमिस किया था कि लेक्चर और नोट्स जैसे डाल रहा हूं मैं यूट्यूब पर ठीक वैसे डालता रहूंगा, कोई चेंज नहीं आएगा। जितने लेक्चर मेरे ऐप में होंगे, जितने नोट्स मेरे ऐप में होंगे, उतने लेक्चर और नोट्स आपको यूट्यूब पर भी मिलेगा। बट क्या चीज आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगी, वो चीज है वन मार्क्स क्वेश्चन की प्रैक्टिस, जो वन मार्क्स इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे, ठीक है ना। वन मार्क्स क्वेश्चन में बेसिकली तुम्हारे पास क्या आते हैं, एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स, ठीक है ना। ये तुम्हारे अब नए जो पैटर्न है उसमें नया एग्जाम पैटर्न है, ठीक है ना, उसमें MCQ fill in the blanks आ रहे हैं, दोनों मिलाकर के दस नंबर के ये आते हैं, दस नंबर के ये आते हैं, ठीक है। प्लस टू मार्क्स क्वेश्चन, यानी कि आप इतना सारा पढ़ेंगे, यहां वो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा मैं two marks, three marks, five marks की, अगर केवल आप उतना ही पढ़ लेंगे तो पास तो गारंटी हो जाएंगे, ठीक है। और हाँ, जब डिटेल नॉलेज चाहिए होगी, ठीक है, तो उसके लिए पूरा लेक्चर पढ़ेंगे भी और समझेंगे भी आप लोग, मैं तो पढ़ा ही रहा हूं, ठीक है। और जिस बच्चे को केवल पास होना है वो केवल मेरा क्या करेगा, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर लेगा। लाइव क्लास होगी। अब मान लो मैं ये यूट्यूब पर लेक्चर को पढ़ा दिया है, अब वो कहीं कुछ तुम्हारा डाउट फंस गया है, ठीक है, तो वो कैसे कवर होगा वो, तो उसके लिए क्या होगा, लाइव क्लास होंगी। डाउट्स के लिए मैं आया करूंगा लाइव क्लास, जो कि अभी स्टार्ट ऑलरेडी हो चुकी है, बच्चे डाउट्स पूछ रहे हैं और क्लास चल रही है। सबसे बच्चा बच्चों बड़ी चीज जो होने वाली है एमसीक्यू टेस्ट की प्रैक्टिस। ये तो चलो एक बार को ठीक है, एमसीक्यू क्वेश्चंस, एमसीक्यू क्वेश्चंस की इतनी सारी प्रैक्टिस होने वाली है। हर लेक्चर से पंद्रह बीस क्वेश्चन, फिर पूरे चैप्टर से मिला करके सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन हो जाया करेंगे, जो कि तुम्हारे d.Pharm और सबसे इंपॉर्टेंट exit exam के ऊपर बेस्ड होने वाले हैं एमसीक्यू क्वेश्चन। अब देखो समस्या क्या है, ये एमसीक्यू क्वेश्चंस का टेस्ट हम लोग कहां नहीं ले सकते, यूट्यूब पर नहीं ले सकते। अब यूट्यूब पे क्या होगा मैं बताता हूं। ऐसे मैं चल रहा हूं, क्वेश्चन लिखा होगा, चार ऑप्शन लिखे होगा, मैं बोलूंगा बच्चों ये क्वेश्चन है, ये चार ऑप्शन है, इसका आंसर ये है। मजा नहीं आएगा ऐसे, ठीक है ना। मजा कैसे आएगा, क्वेश्चन सामने होगा, तुम पढ़ोगे और तुम आंसर क्लिक करोगे, पढ़ करके सोच करके, वो मजा आएगा, उससे प्रैक्टिस होती है असली, ठीक है ना। तो ये सबसे बड़ा पार्ट आपको मिलने वाला है। फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में बात कर ही चुका हूं। Routine test for D pharm and exit exam, only forty percent marks चाहिए, सबको पता है, सौ में से सबको कितना चाहिए, चालीस नंबर में पास हो जाओगे, ठीक है ना। तो रूटीन टेस्ट, रूटीन टेस्ट का क्या मतलब है, मान लो चैप्टर वन किसी सब्जेक्ट का खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर चैप्टर टू खत्म हुआ, उसका टेस्ट हो जाएगा, फिर कंबाइंड टेस्ट होगा एक, किसका, chapter number one plus chapter number two का, फिर चैप्टर थ्री मान लो खत्म हो गया, फिर उसके बाद एक कंबाइंड टेस्ट होगा one plus two plus three, इस तरह से चलता रहेगा चलता रहेगा। एक टाइम वो आएगा one plus two plus three, मान लो तेरह चैप्टर है तो कंबाइंड टेस्ट हो रहे हैं। ये जो टेस्ट अगर बच्चा कोई मन से देता है, बहुत अच्छे मन से, तो मोर देन नाइन्टी फाइव परसेंट उसका कहीं नहीं गया। और अगर बेमन से भी दे रहा है ट्वेंटी थर्टी परसेंट तैयारी करके भी, तो चालीस परसेंट यानी कि चालीस नंबर लाना, फिर उसके लिए फाइनल एग्जाम में बहुत आसान हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात बेटा, जो पढ़ाई होगी ना हमारा, इस एग्जाम को टारगेट करके होगी।
ठीक है ना, जो सब्जेक्ट तुम्हारे exit exam में आएंगे उसको टारगेट करके पढ़ाई होगी। यानी कि जब थ्योरी पढ़ोगे या क्वेश्चन अच्छे से कर ले जाओगे तो एमसीक्यू तो बहुत आराम से कर ले जाओगे, और एमसीक्यू जब बहुत आराम से कर ले जाओगे तो exit exam बहुत आराम से क्लियर कर ले जाओगे। बात समझ में आ रही है? और फीस बिल्कुल मिनिमल है, ग्यारह सौ रुपए पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स की। फर्स्ट ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट ग्यारह सौ रुपए, सेकेंड ईयर पूरा साल सभी सब्जेक्ट फिर से ग्यारह सौ रुपए, यानी कि एक साल की फीस आपकी ग्यारह सौ रुपए पड़ रही है। इस फीस को अगर आप अपनी कॉलेज फीस से कंपेयर करोगे तो ना के बराबर है, महीने का तुम्हारा बानवे रुपए समथिंग पड़ता है जाकर के। इससे सस्ता, चीप और बेस्ट चीज आपको नहीं मिलने वाली है। उसके बाद भी अगर कोई क्वेरी है, कोई चीज समझ में नहीं आ रही है ऐप को लेकर के, ठीक है, या कुछ बच्चों को यह दिक्कत है, नोट्स का लिंक जो डिस्क्रिप्शन में दिया रहता है लेक्चर के, यूट्यूब के सभी लेक्चर, मेरा कोई लेक्चर ऐसा यूट्यूब पे नहीं है जिसमें मैंने नोट्स नहीं दिया है, ठीक है। जिन बच्चों को नहीं पता, डिस्क्रिप्शन से निकालना नहीं आता है, मुझे कॉल कर लें या किसी अपने दोस्तों से पूछ लें, ठीक है। उसके बाद भी कोई दिक्कत है तो बेझिझक बिना हिचकिचाए मुझे कॉल करें, डाउट क्लियर करें इस चीज को लेकर के सर कैसे क्या है, ठीक है, मैं तुम लोगों को वो चीज बता दूंगा। क्लियर है, बात समझ में आ गई? और सबसे बड़ी चीज, ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? यस, रिवीजन। बिना रिवीजन के आप ये सारी चीजें नहीं कर पाओगे, यानी कि पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो रिवीजन जरूर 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 करना। मैं हमेशा कहता हूं रिवीजन ही है सिलेक्शन। रिवीजन करोगे तो लाइफ में हर एक चीज में अचीव पा लोगे, हर एक चीज आपको अचीव हो जाएगी, ठीक है ना। तो क्या करते रहो, रिवाइज करते रहो और पढ़ते रहो। All the best.